नमस्कार आप देख रहे हैं देश्वान यूज और मैं हूँ आपके साथ दक्षा प्रिया आज आठवा अंतराश्टी योग दिवस मनाया जा रहा है इस मौके पर माल्दीव की राजधानी माले के गोलोलू नैशनल फुटबल स्टेडियम में योग शुविर का योजन किया था जोरान कई लोग योगा कर रहे थे इसी बीच इस्लामिक कटरपन्थी के ग्रूप ने स्टेडियम पर हमला कर दिया बता दे कि 100 से भी अधिक लोग अचानक से स्टेडियम में घुस आए और स्टेडियम पर हमला कर दिया गया वहीं स्टेडियम में घुसे लोगों ने तोड़फोर भी की और योग के लगी जितने भी बैनर और पोस्टर थे वो सारे पार दिये और तोड़ फोर भी की गई वही जो लोग भी इसका वीडियो बना रहे थे उन लोगों ने उस पर भी हमला कर दिया वही आप वीडियो में देख सकते हैं कि किस तरीके से जो इसलामिक कट्टरपंती का ग्रूप है वो लोगों पर हमला कर रहा है तोड़ फोर मचा रहा है और योग से जुड़े जितने बैनर पोस्टर थे उसको उन्होंने फार दिये और काफी तोड़ फोर भी मचाए वही वो एक बैनर लेकर के स्टेडियम के अंदर घुजे थे जिसमें लिखा वह था योग इस शिर्क जिसका मतलब होता है कि इसलाम में योग पाप है तो अभी इस पूरे मामले की जाच की जा रही है देशवा न्यूज में फिलाल के लिए इतना ही बने रहे हैं हमारे साथ अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले साथ ही हमारे फेस्बुक पेज को लाइक करें और हमें ट्विटर और इंस्टेग्राम पर फॉलो करें धन्यवाद देश्वा न्यूज पर वीडियो देखने के लिए लाइक करें सब्सक्राइब करें साथ ही बेल आइकन दवाना न भूले